अस्सलाम दोस्तों and welcome to Cric Reviewer show. आज के इस शो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप लोगों के लिए मैं थ्री बिग और ब्रेकिंग न्यूज़ लेके आया हूँ। सबसे पहले जो ब्रेकिंग न्यूज़ है वो ये है कि श्रीलंका के एक बिग प्लेयर ने Retirement ले ली है वापस, और वो जो बिग प्लेयर है श्रीलंका के, अभी उन्होंने कैरियर ही स्टार्ट किया था और उन्होंने फ़ौरन थर्टी इयर्स की एज में उन्होंने Retirement अनाउंस कर दी है। वो है the one and only bhanuka rajapaksa. Bhanuka rajapaksa ने Retirement अनाउंस कर दिया, सिर्फ और सिर्फ थर्टी इयर्स ओल्ड थे वो, और सिर्फ और सिर्फ तीस साल की उम्र में उन्होंने ये Retirement अनाउंस कर दिया। उनके जो श्रीलंका के जो बोर्ड है, श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड, उनसे बहुत ही ज़्यादा उनके मामलात, उनसे बहुत ज़्यादा इख्तिलाफात हो गए थे, क्योंकि बोर्ड उनकी फ़िटनेस पर बहुत ज़्यादा अटैक कर रहा था, बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ कर रहा था उनकी फ़िटनेस पर कि आप बहुत ज़्यादा फैट हो रहे हैं, आपका बेली बहुत ज़्यादा आगे जा रहा है, तो उसको कम करें, थोड़ा थोड़ा फिटनेस पर ध्यान दें, थोड़ी पावर हिटिंग पर और फोकस करें। लेकिन उनका यही कहना है, bhanuka rajapaksa की ये लॉजिक है, उनका ये मानना है, उनकी जो अपनी फिटनेस के लिहाज से, अपनी पावर हिटिंग के लिहाज से उनका उनकी ये लॉजिक है कि अगर मैं अपना वेट कम करूँगा, अपनी फिटनेस पर ध्यान दूंगा, अगर मैं स्लिम हो जाऊँगा, थिन हो जाऊँगा, तो इसका मतलब ये है कि मैं साथ साथ अपनी पावर हिटिंग एबिलिटी को भी खो दूंगा। तो वो बोल रहे हैं भाई मैं Retirement अनाउंस कर रहा हूँ, चाहे मैं बस, वो उन्होंने लेटर लिख के दिया था Sri Lankan क्रिकेट बोर्ड को और उन्होंने रेजिग्नेशन अपना लेटर दे दिया, Retirement उन्होंने अनाउंस कर दिया है। वो बोल रहे हैं मैं अपनी पावर हिटिंग एबिलिटी को नहीं खो सकता, चाहे मैं, चाहे मुझे Retirement क्यों ना लेनी पड़े, लेकिन मैं फ्रेंचाइज क्रिकेट खेलूँगा, लीग्स वगैरह खेलूँगा मैं, लेकिन मैं अपना वेट कम नहीं करूँगा क्योंकि इससे मेरी पावर हिटिंग एबिलिटी कम होगी, तो मैं क्यों ना अपनी पावर हिटिंग एबिलिटी को कम ही ना करूं। और Retirement लेकर अगर इनको इतना ही मसला हो रहा है, इतनी क्रिटिसिज्म कर रहे हैं वो उनकी फिटनेस पर, तो इतना ही उनको अगर बोर्ड को उनसे इतना मसला हो रहा है, तो फिर उन्होंने बोला भाई मैं सीधा सीधा Retirement ले रहा हूँ और मैं खेलूँगा सिर्फ और सिर्फ फ्रेंचाइज क्रिकेट बस, और मैं कुछ भी नहीं खेलूँगा। हालांकि सिर्फ और सिर्फ उन्होंने सिर्फ और सिर्फ five ODIs, five ODI matches खेले और eighteen T twenty I matches खेले। T twenty I world cup में भी उन्होंने एक शानदार मैच विनिंग परफॉर्मेंस खेली थी बांग्लादेश के खिलाफ, जब सुपर ट्वेल्व के राउंड चल रहे थे, क्वालिफाइंग राउंड, तो उसमें उन्होंने ऐसी मैच विनिंग इनिंग खेल के दी थी कि बांग्लादेश को आउट क्लास करके रख दिया था। श्रीलंका वर्सेस बांग्लादेश का जो मैच हुआ था सुपर ट्वेल्व के राउंड का, तो उसमें bhanuka rajapaksa ने जैसी इनिंग्स खेली थी उसी की ही वजह से श्रीलंका जीत पाया था, वरना वो जीत ही नहीं पाता श्रीलंका। और इसलिए bhanuka rajapaksa ने ये Retirement ले ली। लेकिन लसिथ मलिंगा जो हैं उनका ये कहना है, वो उनको थोड़ा इंकरेज कर रहे हैं कि भाई आप थोड़े Sri Lankan क्रिकेट बोर्ड से बात करो, वो श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड को बोल रहे हैं भाई कि आप उन्हें कन्विंस करें कि आप वापस आ जाएं और Retirement वापस ले लें। और उनका ये भी कहना है bhanuka rajapaksa को, भाई आप Retirement वापस ले लें, आप इतना गुस्से में नहीं आए, इतना एंग्री नहीं हुए आप, आपने गुस्से में एक गलत फैसला किया, लेकिन अब आपके पास एक लास्ट ऑप्शन है कि आप अपनी Retirement वापस ले सकते हैं और अपना कैरियर को, अपने जो अभी कैरियर जो ग्रो होना शुरू हुआ था, राइजिंग कैरियर था, एक राइजिंग स्टार था श्रीलंका के hard hitter middle order batsman का, और वो एकदम से ख़त्म हो गया। तो मलिंगा बेहतरी चाहते हैं श्रीलंका की क्रिकेट के लिए, तो इस वजह से वो बोल रहे हैं कि आप भाई सोच सोचें, फिर से समझें, थोड़ा ठंडे दिमाग से सोचें, थोड़ा आराम से बैठकर सोचें कि मुझे क्या करना है, और ख़ुद कन्विंस करें श्रीलंका के क्रिकेट बोर्ड को और ख़ुद Retirement वापस ले लें और Retirement वापस ले लें और वापस से आप अपनी श्रीलंका की क्रिकेट टीम को ज्वाइन कर लें। और फिर जो सेकंड न्यूज़ मैं आप लोगों के लेके आया हूँ, ब्रेकिंग न्यूज़, वो ये है कि glenn maxwell के लिए बहुत ज़्यादा बैड न्यूज़ है, उनके फैंस के लिए बैड न्यूज़ है कि glenn maxwell हो चुके हैं बाहर BBL से। Glenn Maxwell is out from BBL, वो आउट हो चुके हैं BBL से क्योंकि वो भी कोविड 19 जो ये ऐसी ये वबा है, ऐसी डिजीज़ है कि फैली हुई है, क्रिकेट को ये स्पॉइल कर रही है, ये लोगों की जानों से खेल रही है, ये लोगों पर अटैक कर रही है, ये क्रिकेट को स्पॉइल कर रही है, स्पोर्ट्स को स्पॉइल कर रही है, हमें एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ को ये स्पॉइल कर रही है। तो इस वजह से हमें भाई इस पे फोकस करना चाहिए कि बहुत ज़्यादा एहतियात करना चाहिए। तो बस BBL पे बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं कोविड 19 का एक अटैक आया हुआ है कि हर कोई कोविड 19 के शिकार हो रहा है, हर कोई कोविड 19 के लपेटे में आ रहा है, हर कोई कोविड 19 के नेट में ट्रैप हो रहा है। बस ट्वेल्व थर्टीन तो प्लेयर्स हो ही चुके हैं, लेकिन लेकिन BBL ने एक ही एग्जाम्पल भाई रखी हुई है सामने, चाहे वो आईपीएल के एक दो आए पॉजिटिव उन्होंने पोस्टपोन कर दी, पीएसएल के एक दो पॉजिटिव आए उन्होंने पोस्टपोन कर दी, लेकिन BBL वो वाहिद लीग चल रही है अभी जिन्होंने इनके ट्वेल्व टेन ट्वेल्व प्लेयर्स उनके कोरोना वायरस के शिकार हो चुके हैं, लेकिन लेकिन उन्होंने बोला भाई आप साइड में हो जाओ, आप जाओ भाई जाओ, आप घर जाओ, अपने आप होटल में जाओ, आप क्वारंटीन करें, आप क्वारंटीन करें आराम से, आप क्वारंटीन करें फोर्टीन डेज़ का, सेवन डेज़ का, जितना भी होता है इनका क्वारंटीन वो करें, और फिर लेकिन लीग जारी रहेगी, लीग पोस्टपोन नहीं होगी, क्योंकि क्योंकि फिर लीग पोस्टपोन होती है तो उसकी ब्रांड वैल्यू भी लीग की गिर जाती है। और फिर जो थर्ड न्यूज़ मैं आप लोग के लेके आया हूँ क्रिकेट की ब्रेकिंग न्यूज़, वो ये लेके आया हूँ। सबसे पहले मैं आपको अपने इस प्लेटफॉर्म पे देता हूँ हर ब्रेकिंग न्यूज़, तो प्लीज़ इस प्लेटफॉर्म को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया करें। सब्सक्राइब करने में कंजूसी नहीं करा करें। ये बस जैसे कहते हैं ना, अगर आपको क्रिकेट की कोई ब्रेकिंग न्यूज़ चाहिए, फ़ौरन चाहिए, तो भाई आपको इस चैनल को सब्सक्राइब का जो बटन है नीचे यहाँ पर जो दिया हुआ होता है सब्सक्राइब का बटन यूट्यूब ने, इसको ज़रूर प्रेस करना होगा। फिर इसके बराबर में जो बेल आइकन होगा वो तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वही असल बेस है, उसी से ही आपको असल में हर क्रिकेट की न्यूज़, हर क्रिकेट की ब्रेकिंग न्यूज़ वो आपको सबसे पहले पहुंचेगी आपकी मोबाइल की नोटिफिकेशन स्क्रीन पर।
और फिर जो थर्ड न्यूज़ है वो ये है कि naveen ul Haq ने अपने आप को विड्रॉ कर लिया ODIs से अफगानिस्तान की तरफ से, क्योंकि वो बोल रहे हैं कि मैं मेंटली और फिजिकली स्ट्रांग होना चाहता हूँ टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए। लेकिन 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 वो टी ट्वेंटी आई से अपने आप को विड्रॉ नहीं कर रहे, वो सिर्फ और सिर्फ ओडीआई नहीं खेलेंगे क्योंकि ओडीआई थोड़ा लंबा फॉर्मेट है, थोड़ा लॉन्ग फॉर्मेट है, वो वैसे ही खेलते सिर्फ वाइट बॉल का फॉर्मेट है, तो इस वजह से वो सिर्फ और सिर्फ अब ओडीआई नहीं खेलेंगे, क्योंकि वैसे भी ओडीआई सीरीज़ भी थी इनकी इंडिया के खिलाफ मार्च में 2022 में, तो उन्होंने विड्रॉ कर लिया। इस साल वो कोई भी ओडीआई का मैच, कोई भी ओडीआई की सीरीज़ वो नहीं खेलेंगे। सिर्फ और सिर्फ उनका जो फोकस होगा, मेन जो उनका फोकस होगा, जो मेन उन्होंने अपनी जो नज़रें, मेन अपनी जो निगाहें डाली हैं, वो डाली हैं सिर्फ और सिर्फ टी ट्वेंटी आई सीरीज़ पर और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप पर, जो ऑस्ट्रेलिया में होगा, जो पेसर्स को ज़्यादा हेल्प करता है। ये थी मैं आज की वीडियो। प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़रूर अपने टिप्स, फ्रेंड्स और क्रिकेट के शौकीन के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब के बराबर में बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दें। अल्लाह हाफिज़।